तो लाल भाजी का पकौड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लाल भाजी ले लिया है एक कटोरी और बेसन ले लिया है एक कटोरी। ग्राम्स में देखें तो ये 250 ग्राम के करीब है। और खाने का सोडा ले लिया है आधा छोटा चम्मच और ये स्वाद अनुसार नमक और ये अजवाइन ले लिया है आधा छोटा चम्मच और ये चार से पाँच मैंने हरी मिर्ची को इस तरीके से काट लिया है। अब लाल भाजी में तो बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं, लेकिन सभी को लाल भाजी खाना पसंद नहीं होता है, खास करके बच्चों को। तो आप उसको अलग अलग तरीके से, अपने तरीके से बच्चों को भी, सभी को आप लाल भाजी खिला सकते हैं और इस तरीके से आप बनाएँगे तो सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो हमें लाल भाजी के पकौड़े बनाने के लिए बेसन को हमें एक बड़ा सा बाउल में ले लेना है। अब इसे एक बाउल में लेने के बाद हमने जो यहाँ पर खाने का सोडा लिया है उसको हमें उसमें डाल लेना है और हमने जो अजवाइन लिया है उसे भी हमें हाथों से क्रश करके इस तरीके से डाल लेना है। अजवाइन से जो पकौड़े जो होते हैं उनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आप जब भी पकौड़े बनाएं, किसी भी चीज़ का बनाएं, आप अजवाइन ज़रूर डालें। अब इन दोनों को अच्छे से मिला लेने के बाद हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना होगा। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हमें इसका एक घोल तैयार करना है। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CG Village Food चैनल में। तो आज मैं आप लोगों के लिए लाल भाजी और बेसन के पकौड़े की recipe लेकर आई हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिए और अगर आप वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली recipe की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। अब मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि आप जब भी पकौड़े बना रहे हैं तो बेसन को बहुत अच्छे से फेंट लें। इससे फ़ायदा ये होता है कि हमारे पकौड़े जो है बहुत ही मुलायम और सॉफ्ट बनते हैं। अगर आप बेसन को अच्छे से नहीं फेंटेंगे तो हमारा जो है पकौड़ा जो है थोड़ा रूखा रूखा सा, थोड़ा सा ठंडा होने पर लगता है ना, थोड़ा सा रूखा रूखा सा और गले में अटक रहा है उस टाइप से। तो आप इसको अगर अच्छे से फेंटे रहेंगे तो उस तरीके से वो नहीं होगा। हमारा जो है पकौड़ा अच्छे से मुलायम और सॉफ्ट बनेगा। और बेसन को अच्छे से फेंट लेने के बाद हमें इसमें जो हमारा लाल भाजी है उसको मिला लेना है। और लाल भाजी को मिला लेने के बाद हमें उसमें स्वाद अनुसार डाल लेनी है नमक। अब मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि नमक को आप जब भी डालें तो उसे अच्छे से हमें इस मिश्रण में हमें अच्छे से घोल लेना है। अगर नमक थोड़ा सा गुठली रूप में रह जाता है कहीं कहीं पर भी, तब हम तेल में डालते हैं उसको तो वो फटने लगता है। तो हमें इसको अच्छे से मिलाना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर जो हमने हरी मिर्ची लिया है उसे भी डाल लिया है। इसलिए नमक और खाने का सोडा डालने पर आप उसको बहुत ही अच्छे से मिलाएं। अगर ना हो तो आप उसको पानी में थोड़ा सा घोल लें और उसके बाद मिलाएं अच्छे से, तो वो नहीं फटेगा। और इधर हमें तेल गरम कर लेना है और तेल जैसे ही गरम होता है हमें इसमें पकौड़े को डाल लेना है।
और एक बात की आप जब भी पकौड़े बना रहे हैं, तेल एकदम हाई फ्लेम पर बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए। थोड़ा सा ठंडा रहने पर हमारा जो है पकौड़ा अच्छे से नहीं बन पाता है तो तेल को बहुत ही अच्छे से गर्म करें और उसको हाई फ्लेम पर ही सेंकने दें। अगर आप पकौड़े को लो टू मीडियम फ्लेम पर तलते हैं तो उससे क्या होगा कि आपका पकौड़ा जो है वो थोड़ा सा कड़क बनेगा। और अगर आप हाई फ्लेम पर तलते हैं तो पकौड़ा जो है ऊपर से जो है क्रिस्पी बनेगा और अंदर से थोड़ा सॉफ्ट नरम बनेगा। तो आपको किस तरीके के पकौड़े चाहिए वो आप देख सकते हैं, उसके हिसाब से आप बनाइए। और आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद आपके पकौड़े का कलर जो है थोड़ा सा चेंज हो जाता है तो वो कलर चेंज होने पर हमें इसको निकाल लेना है। हमारे पकौड़े जो है अच्छे से बनकर तैयार हो चुके हैं। तो इसी तरीके से हमें सारे पकौड़े को बना लेनी है। तो देखा ना आपने लाल भाजी के पकौड़े बनाना कितने आसान है तो इसी तरीके से बनाइए और इन्जॉय कीजिए। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहने के लिए thank you दोस्तों।